Hello my YouTube family, good morning, नमस्ते, प्रणाम। आप सब कैसे हैं? श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। मैं बिल्कुल बढ़िया हूँ। ये है मॉर्निंग का क्लिप, मॉर्निंग का फर्स्ट डे। मेरा बेटा स्कूल जा रहा था, मैं उठ गई थी और फ्रेश होके आ गई। सबसे पहले मैं किचन में, सबसे पहले मॉर्निंग की चाय और गर्म पानी। कौन कौन मॉर्निंग में गर्म पानी पीता है और चाय पीता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मॉर्निंग में पहले बना लेती हूँ मैं चाय, मैं अपने लिए और मेरे अपने हस्बैंड के लिए चाय पी लेती हूँ। फिर इसके बाद सबसे बड़ी टेंशन उसको टिफ़िन में क्या बनाना है, यही सबसे ज़्यादा बड़ी टेंशन होती है मॉर्निंग में, बच्चे को क्या बना के देना है। इसलिए सबसे पहले मैं बना लेती हूँ चाय, फिर इसके बाद सोचते हैं कि क्या बनाना है, क्योंकि अभी टाइम है उसका सात बजे बस आता है, इसलिए पहले मैं चाय पी लेती हूँ और फिर इसके बाद फ्री माइंड होकर सोचती हूँ। ठीक है, इधर चाय भी पक रही थी और फिर मैंने सोचा रखी है लौकी, लौकी की सब्ज़ी और पराठे बना देती हूँ। बड़ी मुश्किल से उसको मना के पराठा सब्ज़ी दिया, और नहीं तो मम्मी पोहा बना दो, मैगी बना दो, कभी कुछ कभी कुछ, इसलिए अभी मैं पहले लौकी काट लेती हूँ। उधर चाय भी पक रही है, चाय पी लेती हूँ, फिर इसके बाद ही काम करूँगी। तब से मैंने बोला चाय भी पक रही है और ये लौकी लौकी काट लेती हूँ। उसके बीज थोड़े से बड़े थे और इसे देखिए लौकी काट लिया और चाय भी पी लिया। और अभी आ गई मैं किचन में, क्योंकि उसका टाइम हो रहा था और हस्बैंड बेटे को नहला दिया और वो रेडी हो रहा था, और इधर मैं उसके लिए टिफ़िन तैयार कर लेती हूँ। मॉर्निंग में सबसे बड़ी टेंशन होती है बच्चों को तैयार करना और उस, उनके लिए टिफ़िन बनाना, क्योंकि वो टाइम तो हमारा जगने का वही है। मैं पाँच बजे जग जाती हूँ, बट अभी स्कूल जाने लग गया तो अभी क्या बनाऊँ क्या ना बनाऊँ, वो भी मैं उसको चिल्ला रही। कभी बोलता है मुझे ये नहीं ले जाना, मुझे वो ले जाना है, इसलिए और अभी मैं एक तरफ सब्जी छोंक दी हूँ और आटा भी लगा लेती हूँ। आटे में थोड़ा सा नमक और अजवाइन डाल के मैं उसके लिए पराठा बनाऊँगी। सबसे पहले मैं रोटी गाय के लिए निकाल देती हूँ और फिर इसके बाद हम बनाते हैं अपने लिए। सबसे पहले कौन-कौन गाय को रोटी निकालता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है, मैं पराठा सबसे पहले सेक के और थोड़ी सी सब्ज़ी रख दिया, गाय के लिए हो जाएगा। अभी मैं अपने बच्चे के लिए बना देती हूँ। बाहर गाय आ गई थी तो मेरे बेटे ने बोला मम्मी गाय आ गई, तो मैंने बोला ठीक है गाय आ गई तो उसको रोटी दे के आ जाओ, इसलिए मैंने खिड़की से उसको दे दिया रोटी। और अभी मैं और पराठे सेक लेती हूँ।
बच्चे का टिफ़िन पैक कर दिया और उसको खिला दिया, दही पराठा खा लिया और अभी उसका टाइम हो गया बस आने का। अभी हम निकल रहे हैं अपने बच्चे को बस में बैठाने के लिए। मैं जा रही हूँ, अकेले जाता नहीं है क्योंकि रास्ते में उसको डॉगी दिख जाता है तो वो डरता बहुत है, इसलिए अभी हम ले जा रहे हैं उसको छोड़ने के लिए। और घर के पास बस आती नहीं क्योंकि थोड़ा सा अभी बारिश का मौसम है, पानी भरा रहता है, इसलिए अभी थोड़ा टाइम लगता है। इधर रोड भी अच्छी नहीं है, इसलिए हम उसको रोड में ही छोड़ देते हैं और वहीं पे बस आती है। बस के पास बच्चे को बस में बैठा के आने के बाद घर का हालत देखिए, हस्बैंड पढ़ रहे हैं पेपर और पूरे घर में किचन इतना सुबह क्लीन रहता है। और देखिए ब्रेकफास्ट बनाने के बाद किचन की हालत, पूरे घर में सामान उथड़ पुथड़, पूरे बिस्तर बनाना है अभी। प्रॉपर एक घंटे मॉर्निंग में काम करने में लगता है। पहले सबसे पहले मैं किचन ही साफ़ करती हूँ क्योंकि किचन मैसी होता है ना तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, इसलिए सबसे पहले मैं किचन ही हमेशा सबसे पहले क्लीन करती हूँ, इसके बाद दूसरा काम करूँगी। ये देखिए बर्तन और स्लेब अच्छे से मैंने साफ़ कर लिया है और फिर अभी झाड़ू पोछा करूँगी। अभी मैं पूरे घर का क्लीन हो गया, साफ़ कर लिया, झाड़ू पोछा कर लिया, कालीन को झाड़ के ऊपर रख दिया, पोछा भी लगा लिया। अभी पूरे घर का साफ काम हो गया है। हस्बैंड घड़ी बनाने में लगे हैं क्योंकि घड़ी चल नहीं रही थी, उन्होंने थोड़ा सा खोल के देख रहे थे। और ये देखिए पूरा घर अच्छे से साफ़ कर दिया मैंने। घर का काम ख़त्म हो गया, नहा लिया। अभी आ गई छत में आज कपड़े डालने के लिए। मैं छत में बहुत कम कपड़े डालती हूँ क्योंकि मैं अपने बालकनी में ही नीचे डाल देती हूँ। बट अभी थोड़ी धूप कम हो रही तो मशीन के सुखाए हुए कपड़े भी अच्छे से सूख नहीं रहे थे, इसलिए मैं आज छत पे ये आई देखने के लिए। तो मैं बोली छत में कपड़े भी डाल देती हूँ और मुझे गेहूँ भी सुखाना है छत में। अभी अच्छे से गेहूँ सूखे नहीं, मैंने धुलाई किए थे, अच्छे से सूखे नहीं, इसलिए मैं बोली पहले छत में कपड़े भी धो डाल दूँगी और गेहूँ भी सुखाऊँगी। ये देखिए गेहूँ और ये थोड़े चिप्स थे, उनको भी सुखा दिया। और आके गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही थी और बज गए हैं साढ़े दस और मैं थोड़ी सी हवा ले लेती हूँ। फिर दूध गर्म करूँगी क्योंकि अगर दूध गर्म करने के लिए चढ़ा दिया इधर उधर हो जाओ तो दूध ज़रूर गिर जाता है। किस किस साथ ऐसा होता है? मेरे साथ तो हमेशा ही होता है, जब तक मैं बैठी रहूँगी कभी नहीं फनता। अगर वहाँ से हट गई तो दूध ज़रूर गिर जाता है। और आप लोग कैसे हैं? अगर ये ब्लॉग पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मैं कोई वीडियो डालूँ तो आपके पास ज़रूर नोटिफिकेशन जाए, ठीक है? और फिर दोपहर में मैंने बनाया दाल चावल, क्योंकि बेटे मॉर्निंग में रोटी सब्ज़ी लेके जाएगा तो उसको दोपहर में दाल चावल ही चाहिए, इसलिए मैंने दाल चावल बनाया। और अभी उसका टाइम हो गया था लेके आने का, बस का टाइम हो गया था, इसलिए मैं भी जा रही थी उसको लेने के लिए। और धूप इतनी ज़्यादा है कि जिसकी कोई हद नहीं, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। बेटा आ गया और मैंने उसको ले लिया और उसकी बातें ही ख़त्म नहीं हो रही। मम्मा स्कूल में न्यू बच्चे आए और स्कूल से आते ही किस किस का बच्चा फ्रिज खोलता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। फिर मैंने उसको खिलाया खाना और अभी वो सो रहा था और मैं छत से कपड़े ला के रख दिए थे। अभी मैं इन कपड़ों को फोल्ड कर लेती हूँ।
कपड़ा हो गया फोल्ड और अभी मैं आ गई हूँ इवनिंग के बर्तन धोने के लिए, क्योंकि इवनिंग में बेटा तीन बजे आता है, इसके बाद हिम्मत नहीं हुई बर्तन धोने के लिए, थोड़ा रेस्ट किया और कपड़े फोल्ड किया और अभी आ गई मैं किचन में बर्तन धोने के लिए।
पूरा किचन साफ़ कर लिया, बर्तन धो लिया।
बर्तन धोने के बाद ये देखिए पूरा किचन एक बार अच्छे से फिर से साफ़ हो गया और किचन तो साफ़ ही अच्छी लगती है मुझे, इसलिए सबसे पहले मैं आई किचन साफ़ किया और ख़ुद को भी थोड़ा धोया, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, थोड़ा खुद को भी संवार लिया, वो भी ज़रूरी है।
ये देखिए पूरा अच्छे से किचन अभी एक बार साफ़ हो गया है और ख़ुद को भी थोड़ा धोया और कंघी किया, बट गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है। आपके यहाँ का मौसम कैसा है? कमेंट ज़रूर कीजिए। हमारे यहाँ तो बहुत ज़्यादा गर्मी है, बारिश भी हो रही है फिर भी और।
और फिर बना रही हूँ अभी इवनिंग की चाय। किस किस को इवनिंग की चाय पीनी है जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए, ठीक है।
चाय पीने के बाद आ गई मैं छत पर। छत पे सुखाए थे गेहूँ और चिप्स। ये देखिए गेहूँ भी अच्छे से सूख गया है। अभी मैं इनको डब्बे में डाल दूँगी। और फिर शाम का टाइम हो गया। शाम को हस्बैंड लाए थे आम। आम मंगाया था मैंने अचार बनाने के लिए, क्योंकि अभी अचार बनाने का टाइम हो गया है। तो मैंने बोला था आम लाइएगा, अचार बनाना है। और आप लोग के यहाँ ये आम कटर को क्या बोलते हैं? हमारे यहाँ तो बघेली भाषा में इसको सरौटा बोलते हैं। आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं? अच्छे से चल नहीं रहा था तो हस्बैंड ने बोला थोड़ा इसमें धार लगा देते हैं, तो वही धार लगा रहे थे। आम काट के पूरा आम काट लिया हस्बैंड ने और अभी मैं इसमें नमक और हल्दी लगा के रात भर के लिए छोड़ दूँगी। अच्छा होता है। आप लोग अचार कैसे बनाते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अभी हमने इसको कट करके इसमें नमक और हल्दी लगा के इसको ढक के इसी में रख दूँगी ताकि इसका जितना भी रस होता है वो निकलना चाहिए। देखिए ढक के रख दिया था। फिर मैं इसको सुबह थोड़ा सा धूप दिखाऊँगी एक दो घंटे के लिए। ये देखिए इसमें पानी निकल गया है और अभी मैं इसका पानी निकाल के नेक्स्ट मॉर्निंग छत में डालूँगी धूप में। और ये देखिए।
आम सूख गया था और मॉर्निंग में मैं अचार बनाने के लिए मसाला रेडी कर रही थी। धनिया सॉरी ये राई, इसको थोड़ा सा गर्म करके इसको दरदरा पीस के इसका छिलका निकाल दूँगी ताकि थोड़ा इसका कलर येलो येलो अच्छा लगता है। और लाइट चली गई तो हस्बैंड ने बोला ला कूट देता हूँ लहसुन, इतने में लाइट आ गई थी। और मैं मार्केट वाला थोड़ा मसाला डाल रही हूँ, इसमें सब चीज़ है, जितने भी इसमें मसाले होते हैं सब मिले हुए थे, इसलिए ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं थी इसमें। बस मैंने थोड़ा सा सरसों डाला था क्योंकि थोड़ा मसाला ज़्यादा हो जाए, अचार में मसाला ज़्यादा रहता है तो ही टेस्ट आता है। ये देखिए मैंने इसका छिलका निकाल दिया। मैंने, मैं पहली बार ट्राई कर रही हूँ, अगर आप लोग को इसमें कुछ कमी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। ये देखिए मसाले में मैंने अभी कुछ नहीं डाला इसमें, सिर्फ अभी जो मार्केट का मसाला और धनिया, सॉरी लहसुन और हल्दी और थोड़ा नमक डाला क्योंकि इसमें ऑलरेडी पहले से नमक था, मैंने टेस्ट किया था तो इसमें नमक पहले से था और मिर्ची भी थी, इसलिए ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। बस मैंने इसमें थोड़ा नमक, हल्दी, लहसुन और थोड़ा सरसों डाला है, बाकी सब चीज़ था इसमें। जैसे मगरैल डालते, सौंफ, मेथी सब था इसमें। फिर मैं इसमें थोड़ा सा विनेगर डाल देती हूँ। मैं बोली, मैं भी ट्राई करती हूँ क्योंकि मैंने आज तक कभी भी अचार बनाया नहीं है। और बहुत लोग बोलते हैं मायके से अचार नहीं लाना चाहिए। किस किस को ये चीज़ पता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी मैंने विनेगर और थोड़ा तेल डाल देती हूँ ताकि मसाले अच्छे से मिल जाए। ये देखिए पूरा आम इस मसाले में मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। हस्बैंड बोल रहे कोई बात नहीं, एक बार ट्राई करोगे अगली बार बनेगा कि अच्छा बनेगा। फ़र्स्ट बार बना रही हूँ, मैं वही बोल रही थी कि अच्छा बनेगा कि नहीं। और डब्बे में मैंने थोड़ा सा हींग डाल दिया क्योंकि नीचे थोड़ा सा बोलते डालना चाहिए, खुशबू आती है। और आप लोग गरम करके तेल डालते या नॉर्मली ऐसे ही तेल डालते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये ब्लॉग पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Bye bye.